Hello friends, good evening, नमस्कार, सत श्री अकाल जी दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सब लोगों की ट्रेडिंग जर्नी है वो बहुत ही बेहतरीन रूप से आगे बढ़ रही होगी। जो वेल्थ क्रिएशन, देखो हम सबका गोल है वेल्थ क्रिएशन करना अपने लिए, अपनी नेक्स्ट जनरेशन के लिए, तो वो गोल आप लोगों का बड़े अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहा होगा। तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि आज जब सुबह मार्केट ओपन हुई तो कितने लोगों का पोर्टफोलियो में प्लस अपने आप आ गए, क्योंकि आज मार्केट ने ऑल टाइम हाई बनाया, निफ्टी ने भी ऑल टाइम हाई बनाया है, बैंक निफ्टी ने भी ऑल टाइम हाई बनाया है, तो काफ़ी तगड़ी अचीवमेंट है। पिछले कुछ दो तीन वीक से ज़बरदस्त रैली आई है मार्केट में, और लास्ट डे जब इलेक्शंस, तीन स्टेट के इलेक्शन बीजेपी विन करके गई है, तो बहुत बड़ा पॉजिटिव बूस्ट था मार्केट के लिए। तो आज मेरे पोर्टफोलियो ने twenty seven percent, twenty seven thousand plus था जब मेरा पोर्टफोलियो आज ओपन हुआ। लास्ट टाइम में मैंने देखा नहीं कितना था, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड प्लस से आज स्टार्ट हुआ था, तो देख के काफ़ी अच्छा लगा। हमको क्या करना है, हमको चीज़ें, अच्छी चीज़ें खरीदनी है और होल्ड करना है स्टॉप लॉस के साथ, पेशेंस के साथ, और पैसा धीरे धीरे करके बन जाएगा दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने से पहले जो ट्वेल्व थाउजेंड जो अपने सब्सक्राइबर हैं, ट्वेल्व थाउजेंड जो अपने ब्रांड एम्बेसडर है, अपने जो चैनल है, छोटा सा channel stock market money Mantra with Deepak Rohila, तो आप लोगों का अपना चैनल है दोस्तों ये, और आप लोग, आप लोगों का जो प्यार है, आप लोगों की जो बेस्ट विशेज है वो लाइक और कमेंट के रूप में जैसे मिल रही हैं, उससे भी double triple four times ten times हो गए वो मिलती रहें। आप लोगों का प्यार बहुत ज़रूरी है, आप लोगों की जो लाइक्स है, कमेंट्स है, वो ऑक्सीजन की सप्लाई है अपने चैनल के लिए। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कुछ ऐसे स्टॉक डिस्कस करेंगे जो Swing trading के लिए हम अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म के लिए भी उनमें व्यू चेक कर सकते हैं कि क्या वो लॉन्ग टर्म में पैसा दे सकते हैं। शुरुआत करेंगे एक ऐसे स्टॉक से जो हमने एक सौ एक रुपये पे आपके साथ डिस्कस किया था, एक सौ एक रुपये पे शेयर किया था कि ये स्टॉक अपने को फोर टाइम्स पैसा कर सकता है, मतलब हंड्रेड रुपीज़ का फोर हंड्रेड रुपीज़ हो सकता है। स्टॉक का नाम था इमामी रियल्टी। तो आप लोगों की अलग-अलग तरह की रिएक्शंस दी, काफ़ी लोगों ने प्रॉफिट भी बनाया है इसके अंदर। कुछ लोगों का था कि ये नहीं चलेगा स्टॉक, तो इसलिए हमने नहीं चलेगा वाले क्वेश्चन पे सर हमारा ये रहता है ना, देखो हमको क्या रखना पड़ता है, रिस्क फैक्टर को कैलकुलेट करके रखना पड़ता है। तो हमारा स्टॉप लॉस था, तो स्टॉप लॉस को अब हम ट्रेल करके यहाँ पे लेके जाना चाह रहे हैं, कहाँ पे, वन जीरो नाइन पे लेके जा रहे हैं। स्टॉक ट्रेड कर रहा है वन थर्टी एट पे, क्या हमको लॉस होगा स्टॉक में? हमको लॉस नहीं होगा क्योंकि हमारी बाइंग वन जीरो वन की थी, स्टॉक स्टॉप लॉस वन जीरो नाइन का है। डर लग रहा है तो वन थर्टी एट पे जी थर्टी एट फोर्टी परसेंट के रिटर्न मिल रहे हैं, आप बुक कीजिए और प्रभु का नाम लीजिए, एंजॉय कीजिए।
फिर भी स्टॉप लॉस को ट्रेल करके आगे लेके जाएं और अपने प्रॉफिट को आप ऐसे ही बढ़ा सकते हैं। छोटे प्रॉफिट को प्रॉफिट बड़े प्रॉफिट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, यहाँ से ऐसे कन्वर्ट कर सकते हैं। ये स्टॉक जब हमने 101 पे बात की थी तो 200 300% के रिटर्न के लिए था कि ये व्यू है, समय बताएगा कि कैसे मिलेगा, बट अभी 38% का रिटर्न अपने को मिल रहा है। नेक्स्ट स्टॉक आज देखो डे टाइम में ना, अगर आप हमारा एक चैनल है टेलीग्राम का Money Mantra विद दीपक रोहिला, बहुत से लोग ना फेक चैनल ज्वाइन कर लेते हैं और फेक चैनल वाले लोग हैं और लोग लोगों से क्या करते हैं, दस हज़ार रुपये बीस हज़ार रुपये ले लेते हैं और उनको ब्लॉक कर देते हैं। तो सर अपनी ना इतनी फ़ीस है नहीं जितनी ये लोग ले लेते हैं। ये देखिए, ये एक भाई यहाँ पे स्माइल भी कर रहा है। आज ही हमने पैसा लो, पैसा लो डिजिटल लिमिटेड, ये हमने 88 पे शेयर किया था और 96 इंट्राडे के अंदर बन गया। तो पैसा तो इसने दिया, जैसा स्टॉक का नाम है वैसा पैसा दे के जा रहा है ये। हाँ, हालांकि यहाँ से 95 रुपीज़ से 113 की एक लग रहा है कि यहाँ से इस लेवल तक जाएगा। स्टॉप लॉस 81 रुपीज़ का रख के और इसमें इन्वेस्टेड रह सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ इसके लिए नहीं सोच रहे, हम यहाँ से जो ये वाला ब्रेकआउट आज मिल सकता है ना अपने को, ये ब्रेकआउट अगर अपने को मिल जाएगा ना तो है कुछ मज़े की बात। तो ये वाले ब्रेकआउट में भी आप देख सकते हो कि इसकी जो डेप्थ है वो करीबन 66 रुपीज़ की है, तो हम उसके लिए ट्रेड करना चाहते हैं। और हमने ये स्टॉक डिस्कस किया था आज 86 पे, तो देखिए 100% की रेटिंग यहाँ से भी दे सकता है स्टॉक। तो जिन लोगों ने डे टाइम में बाय किया है, प्रॉफिट बुक नहीं किया है, होल्ड कर रहे हैं, तो स्टॉप लॉस के साथ निवेशित रहें। 81 रुपीज़ का स्टॉप लॉस, 80 रुपीज़ का स्टॉप लॉस रख सकते हैं और होल्ड करेंगे पोजीशन को, फर्दर अच्छा पैसा बन जाए, ट्रिपल डिजिट में प्रॉफिट रन हो जाए, 100% प्लस जाएगा तो 50% क्वांटिटी बेचेंगे और बाकी 50% क्वांटिटी को होल्ड करेंगे। तो यही सिंपल चीज़ें, चीज़ों को सिंपल करके चलेंगे आगे। नेक्स्ट होगा दोस्तों, देखो मुंजाल सोहा, आप लोगों ने नाम भी सुना होगा और हो सकता है कि आप लोगों के पोर्टफोलियो में पहले से भी हो। तो मुंजाल सोहा ने डेली कैंडल पे पोल फ्लैग का पैटर्न बनाया है। इसमें भी दो सिचुएशंस हैं। पहली सिचुएशन है कि ये इसके ऊपर क्लोज हुआ नहीं है, इसके ऊपर क्लोजिंग चाहिए अपने को, 145 के ऊपर क्लोजिंग चाहिए। दूसरा, अगर थोड़ा सेफ रखना चाहते हैं तो ये 149 का लेवल है, यहाँ से एंट्री लेंगे ना तो और सेफ्टी के साथ एंट्री बन सकती है। 149 के आसपास एंट्री ले सकते हो और 135 का स्टॉप लॉस रख सकते हो। स्टॉप लॉस को हम रेड कलर में मार्क करना चाहेंगे। और मिल क्या सकता है, ये जो पोल की लेंथ है यही हमारा टारगेट है, ये टारगेट अपने को 220 तक लेके जा सकता है दोस्तों। तो 220 के लिए देखो 140, अब यहाँ पे आप 160 के लिए जा सकते हो, 180 के लिए जा सकते हो, 200 के लिए जा सकते हो, 220 के लिए जा सकते हो। प्राइस आपके सामने है, टारगेट आपके सामने है, बुकिंग करना आपका काम है सर। आपको कहाँ पे प्रॉफिट मिल सकता है, कहाँ पे बुक करेंगे, वो सब आपके हाथ में है। तो मुंजाल स्टॉक भी आपको करीबन 50% के रिटर्न बना के दे सकता है। पेशेंस के साथ होल्ड कीजिए। स्टॉप लॉस आएगा तो देखो, स्टॉप लॉस अगर आता है तो हमें उसे एक्सेप्ट करना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करके रखना, एसेट एलोकेशन प्रोसेस से कि एक स्टॉक के अंदर बहुत ज़्यादा investment नहीं करनी है। Three percent, four percent, five percent, three to four percent या फोर टू फाइव परसेंट ऐसे ही इन्वेस्ट करके चलो और time to time profit book करते रहो। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है स्टॉक में, Swing trading में बहुत इंपॉर्टेंट है कि टाइमली प्रॉफिट बुक कीजिए और दूसरे स्टॉक में एंट्री लीजिए, तभी पैसा रोटेट हो पाएगा और ग्रो हो पाएगा। नेक्स्ट स्टॉक की बात करते हैं दोस्तों, पेट्रोनेट एलएनजी। अब यहाँ से चार्ट को देख के क्या लग रहा है, देखो चार्ट अच्छा सा, अच्छा खासा देखो करेक्शन आई थी। अब ये एक फेज है, ये इस फेज से निकलने की कोशिश कर रहा है स्टॉक। तो ये लाइन है 203 की। यहाँ के बाद ये डोजी कैंडल बड़ी अच्छी लग रही है मुझे, यहाँ पे ये डोजी कैंडल बड़ी अच्छी लग रही है मुझे। यहाँ पे एक मुझे एक साइन लग रहा है यहाँ पे कि यहाँ पे इसमें अंदर अभी रिवर्सल आ सकता है। 205 पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, 195 का स्टॉप लॉस रखेंगे तो बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं है हमारे पास। 215, 230, 240, 250 इन टारगेट के लिए हम पेट्रोनेट एलएनजी में निवेश कर सकते हैं। अब पेट्रोनेट एलएनजी के अलावा दो स्टॉक और हैं इसी श्रेणी के, आईजीएल और एमजीएल, गुजरात गैस। तो इन तीन stocks के चार्ट अगर चार्ट दे, देखते हो आप लोग तो इन तीनों के चार्ट देखो अट्रैक्टिव लग रहे हैं और एक से दो वीक में वो स्टॉक भी पैसा बना के दे सकते हैं। स्टॉप लॉस के साथ ही ट्रेड करें दोस्तों। तो पेट्रोनेट एनर्जी है, दो तीन वीक में आपको टेन टू ट्वेंटी परसेंट के रिटर्न ये स्टॉक भी बना के दे सकता है। होल्ड की कर सकते हैं 94 के, 194 के स्टॉप लॉस के साथ। नेक्स्ट स्टॉक है क्लीटेक ड्रग्स। अब ये देखो फार्मा सेक्टर की एक छोटी कंपनी है। ये चार्ट आपकी स्टडी के लिए है दोस्तों। अब यहाँ से देखो मंथली कैंडल स्टिक चार्ट है, मंथली चार्ट, छोटा टाइम फ्रेम नहीं है, बड़ा टाइम फ्रेम पे बात कर रहे हैं। तो पहले अपने को ये एक दो राउंडिंग बटन दिख रहे हैं हमको, ये दो राउंडिंग बॉटम का ब्रेकआउट आ गया जी, और ब्रेकआउट भी कुछ छोटा ब्रेकआउट नहीं लग रहा, बड़ा ज़बरदस्त ब्रेकआउट आ रहा है। देखो पिछले चार महीने की, तीन महीने की कैंडल बड़ी ज़बरदस्त है और ये भी अच्छा ऊपर जा रहा है। और दूसरा एक ये भी एक कुछ फॉर्मेशन सी लग रही है हमको। जब लास्ट टाइम डिस्कस किया था ना, तो पहले ये वाली लाइन ड्रॉ की थी, इस वाले ब्रेकआउट पे डिस्कस किया था हमने, फिर ये वाली लाइन भी ड्रॉ की थी कि ये हमारे हमको मिल सकता है आने वाले टाइम में। तो ये स्टॉक हमने इस वाले ब्रेकआउट पे वीकली कैंडल में यहाँ पे हमने डिस्कस किया था। उस टाइम पे हमने स्टॉप लॉस यहाँ रखा था। अब हम स्टॉप लॉस 249 का रखना चाहते हैं वीक मंथली कैंडल बेसिस पे, या फिर अपने को और सेफ रखना है तो ये है इस कैंडल का लो, ये स्टॉप लॉस हमारा रेड कलर में रहेगा 281। तो यहाँ पे एक कितने साल का ब्रेकआउट है दोस्तों, ये, ये है करीबन 13 ईयर का मल्टी ईयर ब्रेकआउट स्टॉक अपने को मिल गया है। यहाँ पे 4 टू 5% क्वांटिटी या 3 टू 4% क्वांटिटी स्टॉक में बना के रखें with proper stop loss. Stop loss होना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ से ये स्टॉक अपने को ना पैसा डबल ट्रिपल करके भी दे सकता है। तो स्टॉक अभी टू फोर, थ्री फोर्टी पे ट्रेड कर रहा है। अब पहला जो मिनिमम एक टारगेट हमको जो लग आना चाहिए, पहले हम इस टारगेट की बात करेंगे कि ये टारगेट अपने को मिल जाए। 470 तक के टारगेट के लिए हम इसमें इन्वेस्टेड रहेंगे एज ऑफ नाउ, और बाद में हम इसको फिर से रिव्यू करेंगे। हाँ, ये स्टॉक अपने को 100 से 200% के रिटर्न दे सकता है। मल्टी ईयर ब्रेकआउट है और ब्रेकआउट में ऐसे सिचुएशन में 2 टाइम्स टू 5 टाइम्स ही पैसा बन सकता है। तो रीजनेबल क्वांटिटी ऐड कीजिए और होल्ड कर सकते हैं। जैसे जितना आपको आपका समय आपकी पॉकेट आपको अलाउ करती है उतना आप इसको होल्ड कर सकते हैं। आज के stocks यही थे दोस्तों। उम्मीद करता हूँ stocks आइडिया जो हमने डिस्कस किए हैं वो आपको अच्छे लगे होंगे, और अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। आपके कमेंट जो नए दोस्त ज्वाइन होते हैं उनके लिए एक नॉलेज के तरह काम करता है कि क्या यहाँ पे अपने चैनल पर अच्छी चीज़ें डिस्कस होती है। मेरी तरफ से पूरी कोशिश रहती है कि आपके साथ अच्छी चीज़ें, अच्छे स्टॉक आइडियाज़ डिस्कस किए जाएं जो रेगुलर बेसिस पे, मैं डेली बेसिस नहीं बोलना चाहता, मैं रेगुलर बेसिस पे बोलना चाहता हूँ कि रेगुलर बेसिस पे टाइमली प्रॉफिट बुक हो सकता होता रहे और आपका money रोटेट होता रहे, आपका money ग्रो करता रहे। यही मेरी, ये मेरा मोटिव है, यही उम्मीद है कि हम धीरे-धीरे करके इस तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। यही एक पैसा ग्रो करने का तरीका है। स्टॉप लॉस को ट्रेल करके लेके जाओ, money को रोटेट करते रहो, किसी एक स्टॉक में बहुत ज़्यादा पैसा निवेश मत करो।
Thank you friends, have a wonderful time with your family and friends. चीज़ें अच्छी लग रही हैं तो स्टॉक आइडियाज़ अच्छे लग रहे हैं, बातें अच्छी लग रही हैं तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहिए। Thank you friends, have a wonderful time. जय हिंद, जय भारत। हम फिर मिलेंगे दोस्तों।